Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास सिक्स का English lesson ten हम लोग पढ़ रहे थे। इस चैप्टर का नाम है bamboo curry. इस चैप्टर से रिलेटेड दो वीडियो अपलोड हो चुका है, आपको दोनों वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड आपको class 6 English के playlist का वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप लोग इंग्लिश ग्रामर और क्लास एट का इंग्लिश स्टार्टिंग से पढ़ना चाहते हैं तो इसके लिए मेरे सेकंड channel से जुड़ सकते हैं। मेरे सेकंड channel का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज के वीडियो में हम ग्रामर पोर्शन को सॉल्व करेंगे। पिछले पार्ट में हमने बी वन पॉइंट वन से सी टू तक क्वेश्चन सॉल्व कर लिया था और आज हम ग्रामर पढ़ेंगे। यहाँ पे दिया गया है read the following sentences carefully, मतलब इस सेंटेंस को ध्यान से पढ़िए। नीचे जो सेंटेंस दिया गया है उसको ध्यान से पढ़ना है। He said it's too hard to eat, यानी कि उसने कहा कि यह खाने में बहुत ही कड़ा है। He said I can't eat it, उसने कहा मैं इसे नहीं खा सकता। ही टोल्ड his wife, उसने अपनी पत्नी से कहा make curry with this bamboo door, मतलब उसने अपनी पत्नी से कहा कि बांस के दरवाजे की कड़ी बनाओ। What is it, यानी यह है क्या। ही आस्क्ड, उसने कहा। The mother in law said, यानी सास ने कहा, did not you know the curry was made from bamboo shoot, क्या तुम नहीं जानते थे कि कड़ी बांस के टहनी की बनाई जाती है। अब यहाँ पर दिया गया है notice that each sentence given above consist of two parts, one within the inverted commas and another outside it. The part within inverted commas is called reported speech and part outside it is called reporting, uh, clause. Reported speech is also called direct speech. We can change the direct speeches into the indirect ones as follows. तो यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि सेंटेंस को जब आप ध्यान से पढ़ेंगे तो इसमें दो पार्ट दिया गया है। एक पार्ट है इन्वर्टेड कोमा के अंदर और एक पार्ट है इन्वर्टेड कोमा के बाहर। तो जो पार्ट इन्वर्टेड कोमा के अंदर है उसको हम रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं और जो पार्ट इन्वर्टेड कोमा के बाहर है उसको हम रिपोर्टिंग क्लाउज कहेंगे या फिर हम उसको रिपोर्टिंग वर्ब कहेंगे। ठीक है। Reported speech is also called direct speech. Reported speech को हम क्या कहते हैं, डायरेक्ट स्पीच भी कहते हैं। तो यहाँ पर जो इन्वर्टेड कोमा के अंदर सेंटेंस है इसको हम क्या कहते हैं, रिपोर्टेड स्पीच, यानी आर एस यहाँ पे हम लिख सकते हैं। और इसको हम कहेंगे रिपोर्टिंग वर्ब या फिर रिपोर्टेड क्लाउज, रिपोर्टिंग क्लाउज। ठीक है, इसको हम रिपोर्टिंग क्लाउज भी कह सकते हैं या रिपोर्टिंग वर्ब भी कह सकते हैं। और इन्वर्टेड कोमा के अंदर जो भी सेंटेंस है इन सब में इन्वर्टेड कोमा के अंदर जितने भी सेंटेंस है उसको हम कहेंगे रिपोर्टेड स्पीच। फिर इसमें ये कह रहा है कि रिपोर्टेड स्पीच को हम डायरेक्ट स्पीच भी कहते हैं, यानी कि इन्वर्टेड कोमा के अंदर जो वाक्य है उसको हम डायरेक्ट स्पीच भी कहते हैं और इसी को हम इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है we can change the direct speeches into the indirect ones as follows. हम लोग डायरेक्ट स्पीच को इनडायरेक्ट स्पीच में इस तरह से चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो सेंटेंस है he said it's too hard to eat, इसी को यहाँ पर इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करके लिखा गया है he said that it was too hard to eat. इसी तरह से बाकी के सेंटेंस को भी लिखा गया है। ये सेंटेंस जो है ये नरेशन का सेंटेंस है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच, यानी कि ये नरेशन है। नरेशन का मतलब होता है कथन। ये ग्रामर का एक टॉपिक है नरेशन। जब आप नरेशन को पढ़ेंगे, जब पूरे टॉपिक को आप पढ़ेंगे तब आपको नरेशन अच्छे से समझ में आएगा। डायरेक्ट स्पीच मतलब होता है प्रत्यक्ष कथन और इनडायरेक्ट स्पीच मतलब होता है अप्रत्यक्ष कथन। यानी कि जब हम किसी से कोई भी बात डायरेक्ट करते हैं, प्रत्यक्ष रूप से करते हैं, तो उसको हम डायरेक्ट स्पीच कहेंगे। और जब हम वही बात किसी के थ्रू कहलवाते हैं तो उसको हम कहेंगे इनडायरेक्ट स्पीच, यानी कि अप्रत्यक्ष कथन। तो इसमें डायरेक्ट स्पीच को इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना होता है, यानी कि प्रत्यक्ष कथन को अप्रत्यक्ष कथन में चेंज करना होता है। आगे हम लोग देखते हैं, आगे है notice the differences between the sentences in direct speech and indirect speech, then do the following exercises. तो यहाँ पर कुछ सेंटेंस दिए गए हैं, तो यहाँ पे लिखा गया है राइट डायरेक्ट स्पीच और indirect speech against the sentences given below. यहाँ पर जो सेंटेंस दिया गया है उसमें हमें ये बताना है कि, कि कौन सा डायरेक्ट स्पीच है और कौन सा इनडायरेक्ट स्पीच है। जो डायरेक्ट स्पीच का कथन होगा वहाँ पे हम डी लिखेंगे और जो इनडायरेक्ट स्पीच होगा वहाँ पे हम आई लिखेंगे। जिस सेंटेंस में इन्वर्टेड कोमा होगा वो सेंटेंस डायरेक्ट स्पीच होगा और जिस सेंटेंस में इन्वर्टेड कोमा नहीं होगा वो इनडायरेक्ट स्पीच वाला सेंटेंस होगा। ए नंबर का सेंटेंस डायरेक्ट स्पीच वाला सेंटेंस है तो यहाँ पर हम डी लिख देंगे और ये सेंटेंस भी डायरेक्ट स्पीच वाला है तो यहाँ पर भी हम डी लिखेंगे। ये सेंटेंस है इनडायरेक्ट स्पीच का तो यहाँ पर हम आई लिखेंगे। और डी नंबर का सेंटेंस डायरेक्ट स्पीच वाला है तो यहाँ पर हम डी लिखेंगे और ये यहाँ पर लिखेंगे आई, क्योंकि इसमें इन्वर्टेड कोमा नहीं है, यानी ये इनडायरेक्ट स्पीच वाला सेंटेंस है। नेक्स्ट है Change the speech of the following sentences, यानी इस सेंटेंस का स्पीच हमें चेंज करना है। ये सेंटेंस अभी डायरेक्ट स्पीच में है, इसको हमें इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करके लिखना है। दोस्तों यहाँ पर मैंने, अ, सेंटेंस को चेंज करके लिखा हुआ है, उसका स्पीच चेंज करके लिखा है। डायरेक्ट स्पीच वाले सेंटेंस को इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करके हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पर सेंटेंस है I am writing a letter he said to his mother. इसका सेंटेंस हो जाएगा he said to his mother that he was writing a letter. दोस्तों नरेशन में कुछ रूल्स होते हैं और उसी रूल्स के थ्रू हम डायरेक्ट स्पीच को इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है she said I will help you, she said that she would help him. इसका इनडायरेक्ट स्पीच होगा she said that she would help him. Next है can you show me the way he said, he asked. He said को यहाँ पे ही आस्क्ड लिखा गया। He asked if he could show him the way. The teacher said to me post the letter. The teacher said him to post the letter. Next है are you serious she said, she asked. She said को यहाँ पे लिखा गया she asked if he was serious. चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है डी थ्री में answer each of the following in not more than 50 words. यहाँ पर दो क्वेश्चन दिया गया है, इस क्वेश्चन का आंसर हमें 50 शब्द से ज़्यादा में नहीं देना है। यहाँ पर क्वेश्चन है why did the son in law commit the mistake, यानी कि दामाद ने गलती क्यों की। इसका आंसर होगा the son in law was not knowing that the curry was made from the bamboo shoot and not from the bamboo door, यानी कि दामाद को पता नहीं था कि करी बांस के टहनी की बनाई जाती है, ना कि बांस के दरवाजे की। So he committed the mistake, तो इसलिए उसने गलती की। नेक्स्ट क्वेश्चन है why and how did the wife of Santhal tribe try to make the dish soft.
इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा कि संथाल जनजाति की पत्नी ने डिश को यानी कि व्यंजन को क्यों और कैसे मुलायम बनाने की कोशिश की।
इसका आंसर होगा the wife of the Santhal tribe also did not know that the curry was made from the bamboo shoot, यानी कि संथाल जनजाति पत्नी नहीं जानती थी कि करी बैम्बो सूट की बनाई जाती है, यानी कि बांस की टहनी की बनाई जाती है। At first she was shocked to hear from her husband to make curry from the bamboo door. तो इसलिए जब वो पहली बार, अ, अपने पति से, अ, सुनी, यानी कि जब उसके पति ने पहली बार कहा कि अब बांस के दरवाजे की करी बनाओ, तो वो बहुत शॉक्ड हो गई, वह चौंक गई। उसके बाद हम यहाँ पर लिखेंगे but his husband was forcing him to do so. She had to make the curry. लेकिन उसके पति द्वारा फोर्स किए जाने पर उसने क्या किया? करी बनाया। मेक द करी यानी कि उसने करी बनाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the food that is made in your home on the following occasion.
यानी कि उस फूड का नाम लिखिए जो आपके घर में आ, किसी खास मौके पे या अवसर पर बनाया जाता है।
तो फर्स्ट नंबर में है फॉर अ फिस्ट। फिस्ट मतलब होता है भोज, फेस्टिवल मतलब होता है त्यौहार। व्हेन यू आर वेल मतलब जब आपको अच्छा लगता है या फिर जब आप अच्छे हैं तब कौन सा फूड बनाया जाता है? एवरी डे यानी प्रतिदिन। तो यहाँ पर हमने लिखा है फॉर अ फिस्ट या फेस्टिवल।
त्योहारों में हमारे यहाँ बनता है पूड़ी, खीर, रायता, सब्जी, पुलाव ई
तो सभी फेस्टिवल में अलग-अलग तरह के, अलग-अलग तरह का खाना बनाया जाता है। और व्हेन यू आर वेल तो यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं अपनी मर्ज़ी से, जो भी आपको अच्छा लगता है या फिर जो भी आपके यहाँ अक्सर बनता है। जैसे कि यहाँ पर हम लिख सकते हैं पूड़ी, सब्जी, खीर ईटीसी। मतलब जो भी आपको अच्छा लगता है या फिर जो भी आपके यहाँ अक्सर बनते रहता है उसका यहाँ पे नाम लिख सकते हैं। एवरी डे यानी प्रतिदिन आपके घर में क्या खाना बनाया जाता है। यहाँ पर हमने लिखा है रोटी, सब्जी, दाल, राइस, चटनी, क्योंकि ज़्यादातर लोगों के घरों में यही सब कुछ बनता है एवरी डे। और कुछ लोग ऐसे भी होते होंगे जो प्रतिदिन अलग-अलग तरह का खाना खाते होंगे। तो यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट है do you have a similar dish in your area made from a mix of many vegetables. यानी कि आपके एरिया में, आपके क्षेत्र में जो भी बनाई जाती है बहुत सारी सब्जियों को मिलाकर उस डिश को आप क्या कहते हैं, उसका नाम लिखना है। फर्स्ट नंबर में है व्हाट इज़ इट कॉल्ड, यानी कि वह क्या कहलाता है। तो इसी तरह का कुछ क्वेश्चन है, देखते हैं इसका answer. What is it called, तो वह क्या कहलाता है, तो वह कहलाता है मिक्स वेजिटेबल। बहुत सारी सब्जियों को मिलाकर जब हम कोई डिश बनाएंगे तो वो कहलाएगा मिक्स वेजिटेबल। या फिर आप अगर कोई और डिश बना रहे हैं और उस डिश का कोई और नाम हो तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। बी नंबर में है note down the ingredients used to make it, यानी कि उस वेजिटेबल को बनाने में, उस डिश को बनाने में आपको क्या क्या सामग्री लगी है उसको लिखना है। तो यहाँ पर हमने लिखा है मेनी टाइप्स वेजिटेबल, यानी कि बहुत तरह की सब्जियाँ लगती है, ऑयल यानी तेल लगता है, आलू लगता है, ओनियन यानी प्याज लगता है और स्पाइस, स्पाइस में क्या, गार्लिक, जिंजर, रेड चिली यानी लहसुन, अदरक और लाल मिर्च, और इसके अलावा भी बहुत सारे मसाले लगते हैं उसमें। सिक्स टू सेवन टमाटो, टमाटर और कोरिएंडर लीफ यानी कि धनिया पत्ती। तो ये सारा चीज़ मिक्स वेजिटेबल बनाने के लिए लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है राइट डाउन द रेसिपी, तो उस रेसिपी को आप कैसे बनाते हैं उसको भी लिखना है। तो यहाँ पे हमने लिखा है शॉर्ट में the recipe is many vegetables and different spices with oil with tomatoes and onions. तो शॉर्ट में हमने रेसिपी को लिखा है। इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है translation, translate the following into English. Sentence है तुम्हारा प्रिय भोजन क्या है, तो इसका इंग्लिश सेंटेंस होगा what is your favourite food. मुझे मिठाई खाना बहुत पसंद है, I like to eat sweets very much. मछली मांसाहारी भोजन है, fish is a non vegetarian food. Non vegetarian मतलब होता है मांसाहारी। मैं शाकाहारी हूँ, इसका होगा I am a vegetarian. शाकाहारी का मीन्स वेजिटेरियन। दोस्तों यहाँ पर लेसन टेन कंप्लीट हो चुका है एंड हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेसन पढ़ेंगे। ये वीडियो अगर हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए। चलिए मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।